नमस्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शबी को बता दें कि काल चकर का नया खेल शुरू हो चुका है अब आपके जिन्दगी से शबी परकार की बुराई का अंतु होने वाले हैं श्रभी परकार के दुख जो आपके जुनकाल में लगतार कई शमयों से चल रहे हैं, जो आपके जुनकाल में परिशानी, जो लगतार कई शमयों से चल रहे हैं, दोसों उन्से अब आपको छुटकारा मिलने वाले हैं, अब आपको श्रजाओं से मुक्ति मिलने वाले हैं, ज पिश्री नजर अब आपके कुण्डली पर पढ़ चुका है जिनके कारन दोसों अब आपका श्रमय का काल चक्र बदल चुका है जिनसे दोसों आप शुबी की जुनकाल में बहुत ही बड़े बड़े बदलाव होने वाले हैं जिन्दोसों दोस्तों हम आप शपय को बता दें कि आकिर कब तक आप उशkiego बुरे दौर में रहते आकिर कब तक आप लोगों के जुल्मत शित्म को शहते जितना आप अच्छा करते थे लोग आपको उतना ही गलत और उतना ही बुरा शावित कर देते थे दोसों आपने यह चीज तो देखा है कि किस प्रकार लोग आपका अशी फायदा ही उठाते ही कभी भी आपका शाथ नहीं देते जब शामने आ जाए तो मुँपर अच्छी बात तो बोल देते ही लेकिन जब रियल में जब हकीकत में आपको उसकी जरुद पढ़ जाती है तो दोसों आपके शाथ कोई भी खड़ा नहीं रहता और आप यहाद भी जानते हैं कि आप हमेशा शबी के शाथ खड़े हुए हैं, चाहे आपके पास कुछ हो या ना हो, आप उनके शाथ हमेशा खड़े रहे हैं, उनके दुख में, उनके दर्द में हमेशा आप उनके शाथ निमाए हैं, लेकिन दोसों, जब भी आपका बारी आती है, जब भी आपका शमय आ ते इसलिए दोस्तों आने वाले आठ से दस दिनों का जो शमय होगा आपके लिए बहुत ही बड़े महत्पुन शमय रहने वाले हैं जिए दोसों यश में आठ जगों पर आपको आठ बड़े खुशकवरी मिलेगी और आठ जगों पर आपको शाल धनियां भी रखने होंगी जै दोसों तो दोसों यश में आज का है विडियो आप शुभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्पुन होंगी और बहुत ही ज़्यादा लाबकारी होंगे आने वाले आपके भगश के लिए तो दोसों आज के इस वीडियो को आप बिलकुल ही मिश्णा करें और शुरू मन से जय भूलिनात जरूर लिखेगा भगवान भूलिनात का शिव मश्रबाद आप शभी को प्राप्ट होगा जय दोस्तों शनातन धर्म में भगवान भूलिनात शबी देव में शवी देव हैं जो शवी भकतों पर तुरंधी परशन हो जाते हैं सिप्र बेल पत्र अर्पित कर देने से भगवान भुलिनात परशन हो जाते हैं सच्चा शर्था रखने से भी भगवान भुलिनात परशन हो जाते हैं और जिनके भी जुनकाल में अपनी तिश्री नजर खुल दे उनके जुनकाल से शारे अंध करती है वह मुड़ने वाला है और आपके जुनकाल में आपको एक नई जिन्दगी भगवान भुलिनात देने वाले हैं जया दोसों तो दोसों आने वाले आठ दुनों में आपको आठ बड़ी शावधानी परेकनी है और आठ बड़ी आपको कौन-कौन से खुशकवरी कि जीवन से जो भी मिले उसे पाचाना शिको क्योंकि भोजन नो पचने पर चर्वी बढ़ती है पेशे नो पचने पर दिखावा बढ़ता है बात नो पचने पर चुगली बढ़ती है और परशंसा नो पचने पर घमन बढ़ता है चुगली नो पचने पर दुश्मनी बढ तो हमेशा हर मनिश को अपनी जुनकाल में जीवन में जो भी चीज मिली उन्हीं पचाना शेहना चाहिए जिया दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण का यह प्रमग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो दिल को चूलिया हो तो दोस्तों विडियो को एक लाइक जरूर करें और इन आज़रेनगोंवाद का तिसरी नजर अब आपके कुुंडली में है तो दोसों यहें में अब आपको आठ जगेश्ण कौंशी आठ बड़ी स्वाधनी रखनी है और आठ जगोंपर कौोंशी आठ बड़ी आपको खुश कहवरी मिलने वाली है चलिए दोसरों बात करते हैं पूरे विश्तार से दोस्तेयाश में आपके व्यक्तितों और वहानी दोवरा लोग आप से प्रवाइट होंगे शमाजिक तथा पारवरिक लोगों की तरफ से बिजिर्स मान समान भी यश्में आपको मिलने वाले हैं दोस्तों घर में किसी महत्पुन व्यक्ति की आगमन से किसी मुद्धे पर शकार्टमग विचार भिमर्ष भी यश्में हने वाले हैं और दोस्तों आपको उदा दें यश में आपके शावधानी क्या होगी दोस्तों कभे कभी आपके बहुत ज़्यादा आत्मिकेंद्रित होने से या फिर एगो की भावना रखने से आपसे शमंदों में कुछ राव भी आ शकते हैं दोस्तों किसी अंजान व्यक्ति के शाथ अपने कोई भी युजना शेयर ना करें अने था धोखा दड़ी भी होशकती है दोस्तों इन सब चीजों से यश में आपको शावधान रहने की जरत होंगी अश्कु प्रांदों से यश में जो जिम्मेदारी आपने खुद को कर ली दोस्तों आपको बदा दें कि उसे जिम्मेदारी शमंदित आपका उत्साक यश में कम होगा और काम शमंदित रूचे भी कम होने के विज़शे काम की क्लेटी परिश्का शर्फ दिख सकता है तो दोस्तों इन सब चीजों पर यश में आपको ध्यान देने की आप शक्ता हो दोने यह आपके यश में बैतर होंगे वर्शक प्राण दोस्तों आपको बदा दे कि यश में भाग्य उनति के सुब अवसर भी बन रहे हैं दोस्तों कुछ में से चल रही चिंताओं से आपको रहात मिलेगी परिवार की लोगों की हर छोटी बड़ी बातों को जो है जबर अपर अत्ती उत्सा में पना बनाये खेल भी बिगड़ सकता है यह में शंतार का अडियल तदा जिद्धी रवाया भी आपको प्रिशान कर डालेगा धैर और श्यम से काम ले सब काम सही होगा और इसको प्राण दूसरी यह में आपको बदा दे कि आपके आज-पास की दोवारा मिल रही आलोचना के वज़ाशे जो है उनके प्रतिक टूता आपकी बढ़ सकती है यदि आपको निरले चंता पर विश्वास है तो दोस्तों आपको प्रें निरले पर डटे रहना ही उचित होगा दोस्तों आप शबी को पिता दें कि नियाय के देवता है भगव का जब करते हैं तीर्थों में अर्षान करते हैं किशी को पीडा नहीं पहुंचाते हैं शब का भला करते हैं उन पर शनिदेव अनिष्ट कारी कश्ट नहीं देते बलके उन्हें शुक परदान करते हैं तो दोस्तों अब आपको अपने जुनकाल में इन्हें शबी बातों क प्राप्त करना है तो दोस्तों उम्मीद करतें कि आज कई है वीडियो आप सब्सक्राइब करना ना बोलें चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि और एक शीदिक जानकारियां आप तक शब्से पहले पहुंच शके धन्यवाद आपका शमय सुब रहे